Hi everyone, मैं हूँ आचल और बहुत-बहुत स्वागत है आपका मेरे चानल पर आज की इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करूँगी कि आप अपनी कुर्तीज को कैसे आठ तरीकों से रियूज कर सकते हैं अब हमारी अलमीरा में ऐसी बहुत सारी कुर्तीज होती हैं जो हमको फिट नहीं होती या फिर हम उनको पहनते पहनते बोर हो जाते हैं या फिर वो आउड ओफ फैशन हो जाती हैं हर बार तो हम नई-ने कुर्ति नहीं खरी सकते हैं बट हम उनको reuse ज़रूर कर सकते हैं इन आठ तरीकों से चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहला परिका है कि आप आपनी नॉर्मल कुर्ती से स्लिट कुर्ती बना सकते हैं अगर आपके पास कोई ऐसी कुर्ती है फ्लेयर वाली कुर्ती तो आप इसमें क्या कर सकते हैं एक वर्टिकली इसको कट करके एक स्लिट बना सकते हैं और फिर इसको आप अपनी पैंस के साथ या फिर प्लाजो के साथ या फिर स्कुर्ट के साथ पहन सकते हैं अगर आपके पा एक slit बना सकते हैं और तब आपकी एक बहुत ही ग्लामरोस सी ड्रस तयार हो सकती है आप उसको अपनी ब्रोकेट पैंस के साथ पैर कर सकते हैं पैर कर सकते हैं तो बहुत ही डिजाइनर लोक आपकी एक अनारकली को इस तरीके से मिल सकता है नेक्स अगर आपके पास straight कूरती हैं, simple straight कूरती हैं तो आप क्या कर सकते हैं उनको multi slit कूरती या फिर side slit कूरती में convert कर सकते हैं आप उनके जो original slits हैं, जो उनके side वाले slit हैं उनको आप बंद कर दीजिए और सामने से आप multiple slits उसमें बना सकते हैं या फिर सिर्फ एक side slit बना सकते हैं थोड़ी सी creativity दिखाईए अपनी उसमें थोड़े pom poms आड़ कर दीजिए, laces आड़ कर दीजिए, कोई border attach कर दीजिए, उसमें different tassels आड़ कर सकते हैं और अपनी कुर्तीज को एक नया ही लुप दे सकते हैं नो second option है अपनी कुर्तीज को आप layered कुर्तीज में convert कर सकते हैं layered कुर्तीज मतलब किसी कुर्ती के उपर से पहन सकते हैं या फिर हम जीन्स के साथ उपर से पहन सकते हैं इस टाइप की कुर्तीज तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं जैसे हमारे पास इस तरीके की अगर कोई कुर्ती है तो हम क्या कर सकते हैं हम साइड से इसके दोनों पार्ट्स को इस तरह से कट कर सकते हैं इनके जो edges हैं उनको हम सिलाई लगा देंगे और इस तरीके से एक डोरी आड़ कर सकते हैं, टैसल आड़ कर सकते हैं और देखिए कितना प्यारा लगेगा यह पूरा लोक अगर आप इसको किसी plain कुर्टी के साथ पहनेंगे तो एकदम different look आपको मिलेगा और यह जो कुर्टी ह आपकी बहुती designer look आपको देगी या फिर अगर आपके पास कोई ऐसी कुर्ती है, long full sleeves की कुर्ती, इसमें भी आप front वाला portion निकाल दीजिए, इसको cut कर दीजिए, इसकी edges को stitch करवा दीजिए और आप इसको फिर एक layered कुर्ती की तरह पहन सकते हैं, एक cape की तरह आप इसको पह के साथ किसी के भी साथ आप इसको इस तरीके से पहन सकते हैं, next अगर आपको ये front वाला portion नहीं निकालना है, अगर उसका work अच्छा है, उसमें आगे embroidery वगरा है, तो आप simply उपर से लेके नीचे तक इसको बस cut कर दीजिए, और इसमें आप buttons आड कर दीजिए, तो लेड कु करती है, वो इस तरीके से reuse भी हो जाएगी, third option है, आप अपनी कुर्ती से blouse बना सकते हैं, yes, मेरे पास ये एक कुर्ती थी, frock style वाली कुर्ती, ये काफी ज़ादा trend में थी, 2009-2008 के आसपास, ये काफी ज़ादा trend में थी, इस तरह की frock style कुर्ती, बट अभी ये बिलकुल भ बहुत ज़ादा पसंद था, और इसकी जो embroidery थी, वो intact थी, बिलकुल नहीं थी, बिलकुल भी पुरानी नहीं हुई थी, तो मैं इसको ऐसे ही waste नहीं करना चाहती थी, मैं चाहती थी, मैं इसको कुछ ना कुछ यूज करके, इसको किसी तरीके से पहन लूँ, तो मैंने इसका रिफिट करा सकते हैं, उसमें जिप लगवा सकते हैं, साइड में या फिर आप उसमें हुक्स लगवा सकते हैं, तो यह बहुत ही अच्छा एक option है, अपनी कुर्ती को आप अपनी ब्लाउज में कनवर्ट कर सकते हैं, तो नेक्स जो तरीका है, वो है कि आप अपने कुर्ती जैसे कि आपके आपके अनाकली कृती है आज कल तो फ्लोर लिंथ अनाकली कृती इस ट्रेंड में है बढ़ 2010 के आसपास थोड़े से शॉट वाले अनाकली कुर्ती इस ट्रेंड में थे जो अब बिलकुल वी अच्छे नहीं लगते तो आप स्टेक की कुर्ती में से क्या कर सकते हैं उसका नीचे वाला जो पोशन है जो फ्लेर है उसको कट करवा के अपना लहंगा बना सकते हैं क्या टाइक है तो मैंने एक लहंगा ने तियार कर वाया है मैं आपको दिखाती हूं में पर पास एक कुर्ती थी यह जो फोटो है यह मेरा की किसी तो इव向 टशने इस किवाली किती हम लोगो है तो उसमें मैं रहो आप पहन लिए तो यह जो कूर्टी मैंने काफी बार बहुती है भी बूर हो चिकिकी हो नहीं में कुरती का नीचे वाला पडोशन है, कट कर पके मैने इसा का लेहंगा को अशिच कर वाल मुझे छेमिर चाहहा हं एड प्रैमी एक जाइब यहाया टिफ़सी centralized कर लो नहीं तेली और mix and match करके मैंने अपने लिए एक नई ड्रेस तेयार कर ली। सिमिलरली जो मैंने अभी यह पहले फ्रॉक स्टायल वाली कुर्ती दिखाई थी यह ग्रीन और ब्लाक की इसका जो नीचे वाला पोर्शन था यह बहुत जादा शॉट था तो मेरा लहंगा तो नहीं बन पाया बट इससे मैंने क्या क्या अपनी बेटी का लहंगा बनवा लिय बच्चों की लह害 मिलते हैं वो एक तो बहुत ज्यादा महंगे होते हैं उपर से इनमे इतना फ्लैर नहीं होता है लेकिन इस लहेंगे में बहुती ज्यादा फ्लैर मिल गया तो इस तरहिक Eastern, अगर आप अपना लहंगा लिया स्टिच कर वा सकते हैं और अपनी कुर्ती को र नटर लगेगा, जैसे कि ये जो मैंने लहेंगा बनवाया इसको इसी तरीके से कट कर वाली जै, और सीधा इसको इस तरीके से पूरा वर्टिकली नीचे तक कट कर वाली जै, और इसके जो एजेगों को जाउन करा दीजए, तो इससे क्या होगा? आपको अपनी शरारे के दो फ्लैर वाले लेग वाल मेल जाएगा और इसके साथ आप ऑपर से उपर जुंं करें उपर वाला या फिर जो इसकी лежings फिर गट को कुरति के साथ लेगिंगी तो सब्सक्रवा का अपर ऑफ हो शिराज उक नेच वाल ऑने पोर्षन येमी जो एढात अच्छा में जिसमें heavy embroidery है उसमें से आप heavy party wear शरारा तयार करवा सकते हैं तो ये एक बहुत ही अच्छा option है अपनी कुर्ती को reuse करने का नौ नेक्स्ट ऑप्शन है कि आप अपनी sleeveless कुर्ती से ethnic west, ethnic jacket बनवा सकती हैं तीर पास एक ये कुर्ती थी again ये भी frog style में कुर्ती थी बहुत ही सुंदर मुझे इसका color लगा था अपनी शादी के टाइम पर मैंने इस टाइब की बहुत सारी कुर्ती ली थी तो मैंने क्या क् कुर्ती को यह एक्चली यह जुडी हुई थी तो मैंने क्या कि एक बीच में से पूरा ऐसे कटवा दिया और यह कर नीचे वाला दिजाइन जो है वो खराब हो गया है या फिर उपर जो इंब्रोइडरी है वो बहुत ज्यादा अच्छी है तो सिर्फ उपर उपर वाले पोर्शन को कट कर वा दीजिए बीच में से इसको कट कर वा दीजिए और उसकी जो एजेज हैं को उसको लेस लगवा सकते हैं बहुत ही असान है किसी भी कुर्ती का आप यह इसली बना सकते हैं इन फैक्ट आप खुद से भी बना सकते हैं स्पेशली अगर आपके पास कॉटन कुर्टी जो अब ट्रेंड में नहीं है और हो चुके हैं उसके डिजाइन से या फिर नीचे वाला पार्ट खराब जीन्स के साथ अपनी स्कर्ट के साथ उसको पहन सकते हैं जैसे कि मेरे पास एक यह वाली कुर्ती थी इसका जो मुझे कलर कॉम्बनेशन मुझे बहुत जादा पसंद था मैंने इसको पूरा इतना कट करवा दिया और इसकी जो एजे उसको अगे मैंने स्टिच करवा दिये एक अच्छी से फिनिशिंग इसको मिल गई तो अब मैं इसको अपनी जीन्स के साथ भी पैर करती हूँ अपने प्लाजोज के साथ भी प्लाजोज के साथ भी पैर करती हूँ और कभी-कभी मैं इसको भी साड़ी के साथ भी पैर करती हूँ बहुत ही स्मार्ट लोग आता है सिमिलरली अगर आपके बास कॉटन कुर्तीज है फ्रॉक वाली कुर्तीज उनको आप क्या कर सकते हैं नीचे वाले पोशन को कट करके अपने लिए कॉटन स्कुर्ट्स बनवा सकते हैं अगर प्लाजोज की लेंथ नहीं निकल पा रही है और बहुत जादा शॉट पढ़ रहा अगर आपके पास भी इस तरीकी की कुछ कुर्ती है जो अब आपको फिट नहीं होती या फिर जो अब ट्रेंड में नहीं है तो आप उनको नीचे से कट करवा दीजिए और अपने लिए स्कुर्ट बनवा लीजिए इते कुछ तरीके अपनी कुर्तीज को रियूस करने के आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और कुछ न कुछ हल्प आपको इससे जरूर मिली होगी प्लीज कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा के आप अपनी कुर्तीज को कैसे रियूस करने वाले हैं और हाँ अगर अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, अगर आप मुझे पहली बार देख रहे हैं, तो प्लीज मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजेगा, ऐसी और भी अच्छे अच्छी वीडियो देखने के लिए, बने रहे हैं, मेरे साथ आप मुझे जॉइन कर सकते हैं, इंस्टेग